हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फ़ोन में जो है एक नंबर है, यहाँ पे मैंने डायल किया था। तो यहाँ पर जो एक प्रॉब्लम आ रहा है कि यहाँ पर बता रहा है ये प्रॉब्लम में क्या mobile network not available, ठीक है। तो इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है। मैं यहाँ पर जो है ये नंबर डायल कर रहा था इस नाम से, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रहा है। अगर आपके साथ भी नंबर डायल करते वक्त अगर ये प्रॉब्लम आता है इस तरीके का mobile network not available का, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को आखिर तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके नंबर डायल करते वक्त अगर आपका जो है नंबर डायल करते हैं तो अगर इस तरीके का प्रॉब्लम आता है ना mobile network not available का, तो सबसे पहले तो आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। देखिए मैं आपको सबसे पहले तो इसे कैंसिल करके दिखा देता हूँ और यहाँ पर मैं जो है अपना ये वाला नंबर फिर से डायल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोबारा से यही प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको आ, मैंने आपको बताया कि mobile network मोबाइल की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है। नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको पता है क्या करना है कि आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट ऑप्शन, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलता है reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे टैप करना है, ठीक है। तो ये जो तीनों सेटिंग है ना आपकी, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग में इंक्लूडेड पहले से रहती है, ठीक है। आपको इसे नीचे की साइड रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपने जो भी स्क्रीन लॉक अपने फोन पर लगा रखा है उसे आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपना यहाँ पर स्क्रीन लॉक एंटर कर दिया। मैं इसे राइट क्लिक करता हूँ। तो अब इसके बाद आपको सबसे ऊपर लिखा हुआ मिलता है रीसेट ऑल नेटवर्क सेटिंग। तो आपको इसे नीचे की साइड रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो आपको जो है ना नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में network setting have been reset, ठीक है। थोड़ी देर में आपको लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset, इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। तो इस तरीके से आपकी जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग आपकी रीसेट हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको करना क्या है, अगला काम यहाँ पर दोस्तों आपको ना एक बार अपने फोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला जो पावर बटन होता है ना, इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने पेज ओपन होगा। देखिए इसमें रीस्टार्ट का ऑप्शन है, रीस्टार्ट पे टैप करके अपने फोन को एक बार जो है ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने से क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। रीस्टार्ट एक बार कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर हम जो है हमने अपने फोन की नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कर लिया। अब हम यहाँ पर जो है नंबर डायल करके देखते हैं, वही नंबर हम डायल करेंगे यहाँ पर, ये सुनील नाम का, ठीक है। अब हम इसे डायल करते हैं, देखते हैं कि हमारी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व होती है कि नहीं होती है। तो हमने ये नंबर डायल किया है और यहाँ पर जो है ये कॉल यहाँ पर अभी जाने लग गया है। तो देखिए, ये देखिए बेल की आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए ये बेल की आवाज़ आ रही है, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मेरा जो पहले जो प्रॉब्लम आ रही थी ना mobile network not available की, वो प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो चुकी है और हमारा यहाँ पर जो है नंबर यहाँ पे सक्सेसफुली डायल भी अब हो जा रहा है, ठीक है। ये देखिए मैं इसे दोबारा से डायल कर दिया मैंने।
ये देखिए बेल की आवाज़ भी आ रही है, ठीक है, आप सुन रहे होंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपके नंबर को कभी भी आप डायल करते हैं, किसी को भी सेंड मतलब किसी का भी नंबर आप मिलाते हैं, तो अगर आपकी mobile network not available की प्रॉब्लम आती है ना, तो आपको जो है इस इस तरीके से आप ये problem solve कर सकते हैं। देखिए दोस्तों और भी कुछ रीजन्स हो सकते हैं इस इस mobile network not available के। देखिए दोस्तों ऐसा होता है कि कभी कभार हम जो है ऐसे एरिया में होते हैं जहाँ पे कोई भी मोबाइल के टावर टावर्स वगैरह नहीं होते, तब ये mobile network not available की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। और दोस्तों जब होता क्या है कि जब हम अपने अपने एरिया से अगर बाहर होते हैं तब भी जो है ये प्रॉब्लम आती है। अगर हम जो है अपने एरिया के अंदर ही होते हैं, ठीक है, सिटी के अंदर ही होते हैं, तब तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तब आपको सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करके और अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करके आपको ये प्रॉब्लम जो है ना सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।